यस, अब हम बात करेंगे ईगो DEFENCE MECHANISM की, यानी आप अहम रक्षा युक्तियाँ जो आपके साइकोलॉजी के सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो सीडीपी में पूछा जाता है DEFENCE MECHANISM, उसमें से जो है ये क्वेश्चन बहुधा मिलता है, तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। First of all ego DEFENCE MECHANISM की जो थियरी है वो किसने दी थी, आपसे ये भी पूछा जा सकता है। तो you have to see Freud जो है, सिगमंड फ्रायड ने जो है इसको बताया था। फ्रायड का मानना ये है कि हमेशा सुखद वस्तुओं की तरफ भागते हैं जबकि दुखद परिस्थितियों से पीछा छुड़ाते हैं, और वास्तविकता ये भी है। अतः दुखद परिस्थितियों से एंग्जाइटी बढ़ जाती है। दुश्चिंता एंग्जाइटी को कम करने के लिए हम रक्षा युक्तियाँ प्रयोग में लाते हैं। फ्रायड ने निम्न प्रकार की युक्तियों का वर्णन किया है जो कुछ इस प्रकार है। First of all repression. Repression में क्या होता है, दमन का अर्थ होता है दबाव। जब हमारे मन में कोई विचार, कोई भी विचार आता है तो हम उसे व्यक्त करते हैं या उसे दबा देते हैं। दमन संघर्षों और स्ट्रगल से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। हम उन्हीं विचारों या इच्छाओं का, इच्छाओं का करते हैं जिन्हें हम व्यक्त कर सकने में असमर्थ होते हैं। ठीक है, संवेगात्मक रूप से जुड़े होने के कारण हम अपने पिता का अंतिम संस्कार करना नहीं चाहते क्योंकि इसमें हमें दुख होता है, अतः या हम अपने विचारों को दबा लेंगे या दमन कर लेंगे। यानी कोई भी चीज़ मान लीजिए आपसे नहीं हो रही, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो उसको क्या कर लेते हैं, रिप्रेस कर लेते हैं, दमन कर लेते हैं, दबा लेते हैं। ठीक है, दैट इज़ द रिप्रेशन। इसको इंग्लिश की टर्म में भी याद रखिए, अगर हिंदी नहीं आ रहा है तो आप इंग्लिश में भी इसको करेंगे। अगला है प्रोजेक्शन, प्रक्षेपण। अपने दोषों कमियों को दूसरे के सर पर थोप देना। जैसे मान लीजिए कोई गलती आपकी है तो आप दूसरों पर थोप दे रहे हैं, दैट इज़ द प्रोजेक्शन. एक कहावत भी है कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा या ग्रेप्स आर सोर, अंगूर खट्टे हैं। यानी कहने का मतलब आप एक कमी को दूसरी कमी, आ, अपनी कमी को किसी और पर थोप दे रहे हैं, दैट इज़ द प्रक्षेपण, उसको प्रोजेक्शन कहा जाता है। पेपर में कम अंक आने पर पेपर आउट या आउट ऑफ कोर्स बताना। जैसे कई बार बच्चे के कम मार्क्स आते हैं तो अच्छा सिलेबस सही नहीं था या पेपर मुश्किल आ गया था, जबकि वो अपनी कमी नहीं बताता है कि उसने पढ़ाई नहीं की थी। नेक्स्ट चलते हैं डिनायल। क्या होता है इसमें, जब व्यक्ति पूरी तरह से वास्तविकता को नकार देता है, निग्लेक्ट कर देता है, तो अस्वीकरण कहलाता है। इसमें व्यक्ति अपनी बुराई, आलोचना आदि को सुनकर अनसुना कर देते हैं। जैसे मान लीजिए किसी बीमारी से ग्रसित व्यक्ति उसको डिनाई करता है कि मैं इस बीमारी से ग्रसित ही नहीं हूँ, या दूसरा तरीका ये है कि जो स्मोकिंग करते हैं या धूम्रपान करते हैं वो इस बात को डिनाई कर देते हैं कि स्मोकिंग जो है वो हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है। ठीक है, तो इस तरह डिनायल, किसी भी चीज़ को, किसी भी ऑब्जेक्ट थिंग को कम्प्लीटली डिनाई कर देना कि मेरा उससे कोई संबंध नहीं है। अगला प्रतिक्रिया निर्माण यानी रिएक्शन फॉर्मेशन। जब कोई इच्छा दमित हो जाती है तो अहम उसे दोबारा आने से रोकता है। ऐसे में आदमी विपरीत व्यवहार करता है। उदाहरण, एक व्यक्ति जो अपनी माँ से घृणा करता है उसकी मृत्यु के बाद तेरहवीं, हवन, श्राद्ध आदि करेगा ताकि घृणा की पुनरावृत्ति ना हो। यानी ऐसे में आदमी जो है ऑपोजिट अपने आप का जो उसका बिहेवियर हो जाता है वो ऑपोजिट हो जाता है, उसका व्यवहार जो है वो उल्टा हो जाता है।
अगला चलते हैं रेशनलाइजेशन, जिसे युक्तिकरण कहा जाता है। इसमें तर्कहीन भावना और व्यवहारों को तर्कयुक्त और स्वीकार्य एक्सेप्टेबल बनाने का प्रयास किया जाता है। उदाहरण, पिता के जेब में पैसे ना होने के कारण बच्चे को यह कहकर समझाना कि मिठाई सही नहीं है। It means अभी ग्रेप्स are सोर जो है वो रेशनलाइजेशन का उदाहरण है। मैंने आपको, मुझे लगता है आ, जो है प्रोजेक्शन में आ, इसको बता दिया, लेकिन ये जो इसका करेक्ट जो एग्जाम्पल है वो रेशनलाइजेशन का उदाहरण है ये कि अंगूर खट्टे हैं। मान लीजिए वो आपको वस्तु नहीं मिल रही है, वो चीज़ आपको नहीं मिल रही है, तो आप युक्तिकरण करेंगे, आप रेशनलाइज करेंगे, आप अनरीजनेबल को एक्सेप्टेबल बनाएंगे और उसको तर्कयुक्त लाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो रेशनलाइजेशन मीन्स आपको उसको एक्सेप्टेंस बनाना, उसको तर्कयुक्त बनाना पड़ता है। ठीक है, अगला चलते हैं रिग्रेशन, प्रतिगमन। विपरीत होना या वापस जाना इसका मतलब होता है। अपने बचपन के बारे में सोचता है जब वो चारों तरफ से घिर जाता है, वहाँ पर उसे कोई भी चिंता नहीं थी, यानी बचपन में कोई भी हमें चिंता नहीं होती है, लेकिन जब हमारी एज धीरे धीरे बढ़ती जाती है तो यह सोचकर आंसू बहाता है कि बचपन में आंसू बहाकर वह पिता से खिलौने मंगवा लेता था, यानी पुरानी बातों को याद करना। कई बार जब हम दुख से घिरे होते हैं या कोई हमें परेशानी होती है तो हम क्या करते हैं, पुरानी बातों को याद करते हैं, ओल्ड थॉट्स में खो जाते हैं। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जयशंकर प्रसाद की कविता है, आपने आ, पढ़ा भी होगा कि छाया मत छूना होगा दुख दूना, यानी हमें कभी भी अपनी पुरानी परिस्थितियों को, पुरानी सिचुएशंस को नहीं याद करना चाहिए अगर हम दुख की स्थिति में हैं तो। ठीक है, आगे चलते हैं आइडेंटिफिकेशन। इस स्थिति में व्यक्ति अन्य व्यक्ति के साथ अपनी पहचान तादात्म्यीकरण करना शुरू कर देता है। उदाहरण, चंद्रशेखर आज़ाद से तादात्म्य स्थापित करके उनके जैसे बाल रखना, कपड़े पहनना और तथा बोलना शुरू करना। किसी भी एक व्यक्ति के साथ तादात्म्यीकरण बनाना, आइडेंटिफिकेशन बढ़ाना, जैसे कोई शाहरुख खान जैसे बाल रखता है कि उसके बाल ऐसे हैं तो मैं उसको ऐसे रखता हूँ। ठीक है, किसी एक व्यक्ति के साथ जो बड़ी पर्सनालिटी है उसके साथ उसकी तुलना करना। ये गुजरात टेट में क्वेश्चन आया हुआ है 2018 में, मैंने लिखा भी हुआ है G U G G U J TET 2018 में। अलग अलग टेट्स को आपको सॉल्व करना है। अगर आप सीडी की तैयारी बढ़िया करना चाहते हैं तो डिफरेंट टेट्स को आप सॉल्व करिए, चाहे वो वेस्ट बंगाल टेट हो, हरियाणा टेट हो, उत्तर प्रदेश टेट हो, उत्तराखंड टेट हो, हिमाचल प्रदेश टेट हो, इन सभी टेट्स को आप सॉल्व करते रहिए ताकि आपको एक ओवरऑल साइकोलॉजी की समझ आपके अंदर डेवलप हो और किसी भी तरह के क्वेश्चन को आप आसानी से कवर कर लें, आसानी से उसको हल करने में सक्षम हो। अगला चलते हैं कंपेंसेशन, क्षतिपूर्ति। शरीर में किसी चीज़ की कमी होने के बाद दूसरे क्षेत्र में श्रेष्ठता का विकास करना क्षतिपूर्ति कहलाता है। उदाहरण, एक बच्चा खेलों में अच्छा प्रदर्शन नहीं करता तो वह पढ़ाई में अच्छे अंक प्राप्त कर लेता है, तो यह खेल की क्षतिपूर्ति हुई। दूसरा उदाहरण, एक आंख ना होने के बावजूद भी वह अच्छी तीरंदाजी करना। यानी अगर एक क्षेत्र में हम कम हैं, एक क्षेत्र में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो दूसरे क्षेत्र में हमें और बेहतर, औरों से और अच्छा करना है, तो इसको कहते हैं कंपनसेशन, एक क्षतिपूर्ति करना। एक क्षेत्र में कम होने के बावजूद दूसरे क्षेत्र में उसको कंपनसेट कर लेना, that is the compensation या फिर क्षतिपूर्ति कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। सब्लिमेशन, जब कोई व्यक्ति असामाजिक इच्छाओं के मार्ग को बदलकर सामाजिक मार्ग पर आ जाता है तो वह मार्गांतीकरण कहलाता है। उदाहरण, जैसे पत्नी की फटकार के बाद तुलसीदास राम भगत बन गए थे। यानी जो समाज में बुरी हैबिट्स हैं, असामाजिक इच्छाएँ हैं, उनको बदल कर एक सामाजिक मार्ग पर आना, एक अच्छे रास्ते पर आ जाना, उसको सब्लिमेशन कहा जाता है, मार्ग को बदल देना। ठीक है, that is the sublimation. आगे चलते हैं दसवें पर, नेगेटिविज्म यानी नकारात्मक। इस स्थिति में उन कार्यों को करता है, इन स्थिति में व्यक्ति उन कार्यों को करता है जिन्हें करने के लिए उसे मना किया जाता है। उदाहरण के लिए बच्चों को फूल तोड़ने के लिए मना किया जाता है तो वह अवश्य ही फूल तोड़ेगा। ये कार्य तब किए जाते हैं जब मना करने वाले के प्रति मन में किसी प्रकार का विद्रोह हो। इसे नेगेटिविज्म कहा जाता है। जैसे मान लीजिए किसी को आप कहते हैं कि ये काम तुम्हें नहीं करना है, तो अगर आपसे उसकी नहीं बनती है या आपके अंदर कोई उसका संबंध अच्छी नहीं है तो वो कहेगा ये काम तो मैं करके ही रहूँगा। तो ये कुछ DEFENCE MECHANISM थे जिसके बारे में हमने बात की और इनको अच्छे से आप तैयार कर लें क्योंकि परीक्षाओं में ये ज़रूर पूछे जाते हैं। अभी REET में भी पूछा जाए गया था और गुजरात में भी पूछा गया है। तो इस तरह के टॉपिक्स को एटलीस्ट आप जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनकी एक लिस्ट बना लें और उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लें। That's enough for this one. Thank you.